हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका drishti pcs में। सड़सठवीं बीपीएससी की परीक्षा की तिथि नज़दीक आती जा रही है और हमें उम्मीद है कि जिस गति से यह परीक्षा की तिथि नज़दीक आ रही है उसकी दुगनी गति से आप अपनी तैयारी को धार दे रहे होंगे। चूँकि दोस्तों अभी परीक्षा के लिए दिन बहुत कम बचे हैं, इसलिए यह ज़रूरी हो जाता है कि आप रिवीजन पर ज़्यादा ध्यान रखें और इस बात को ध्यान में रखते हुए हमने पिछले एक साल का करंट अफेयर आपके लिए संक्षिप्त रूप से तैयार किया है। यह आपके लिए काम आएगा रिवीजन के लिए और आप इसको जितनी बार चाहें उतनी बार देख सकते हैं, यह आपको ज़रूर फायदेमंद होगा। तो हम यह सीरीज़ करंट अफेयर सीरीज़ छः पार्ट में लेकर आ रहे हैं जो कि आपके लिए बहुत ही लाभदायक है। अब हमारे लिए एक प्रश्न बनता है कि यह सीरीज़ लाभदायक है तो क्यों है और यह आपको क्यों देखनी चाहिए। तो आप ज़रा ध्यान दीजिएगा कि बीपीएससी में 150 प्रश्न पूछे जाते हैं और इस 150 प्रश्न के लिए जो कट ऑफ हर साल जाता है वह लगभग पंचानवे से 105 या ज़्यादा से ज़्यादा हुआ तो 108 तक, ये हमारा कट ऑफ लगभग रहता है। तो हमें इस कट ऑफ तक पहुंचने के लिए अगर हम करंट अफेयर सेक्शन की बात करें कि वहां से कितने प्रश्न आते हैं, तो हर साल बीपीएससी 22 से लेकर के 24 प्रश्न सीधे-सीधे करंट अफेयर से पूछती है, जो कि राज्य विशेष के संदर्भ में भी हो सकते हैं और राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ में भी हो सकते हैं। तो हमें इस बात का पूरा ध्यान रखना होगा कि हम करंट अफेयर पर अपना ध्यान बनाए रखें, जिससे हमारा यानी आपका क्वालिफाइड होना आसान हो सके। तो आइए शुरू करते हैं हमारे आज के पहले सवाल से। पहला प्रश्न है, बिहार में अपराधियों का डेटाबेस तैयार करने हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? और इसका सही उत्तर है चक्र ऐप। जो चक्र ऐप है यह बिहार पुलिस ने लॉन्च किया है और इसको लॉन्च करने का जो मुख्य उद्देश्य है वह यह है कि मान लीजिए कोई अपराधी है ए, और यह ए नाम के अपराधी के बारे में पिछले 10 साल में इसने कोई भी अगर क्राइम किया है तो इस ऐप में इस अपराधी का जैसे ही नाम डाला जाएगा सारा उसका कच्चा चिट्ठा उसमें आ जाएगा। तो इससे बिहार पुलिस के लिए और प्रशासन के लिए बहुत ही आसानी होगी। अगला प्रश्न है, 22 मार्च 2021 को आयोजित बिहार दिवस की थीम थी, इसकी बिहार दिवस की थीम थी जल जीवन हरियाली। 22 मार्च 2021 को यह थीम क्यों रखी गई? क्योंकि उस दिन बिहार दिवस के रूप में यह दिन मनाया जाता है। पिछले वर्ष एक प्रश्न आया था बीपीएससी में जिसमें यह था कि बिहार की दिवस जो है जो मनाया जाता है इसके बिहार की स्थापना कब हुई थी? तो बिहार की स्थापना हुई थी वर्ष 1912 में और जिसकी तिथि यही थी 22 मार्च, यानी कि 22 मार्च 1912 को बिहार प्रांत का अंग्रेजों ने गठन किया था। तो इसी वजह से हर साल यह मनाई जा रही है और 2021 की थीम थी जल जीवन हरियाली। अब अगर प्रश्न आ जाए कि 2021 की जगह पूछ ले कि 2022 की थीम क्या थी, तो 2022 की थीम भी यही है, जल जीवन और हरियाली। अगला प्रश्न है, बिहार के किस स्थान पर सड़क अनुसंधान केंद्र बनाया जाएगा? और इसका सही उत्तर है मोकामा, जो कि पटना के अंतर्गत आता है। यह जो बिहार अनुसंधान केंद्र है, इसका मुख्य उद्देश्य यह है कि जो सड़कों को लेकर के कुछ नियम है, रूल्स है, कानून है और क्या प्रावधान होने चाहिए, उससे संबंधित कुछ अनुसंधान होंगे, वह मोकामा पटना में होंगे। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला पोर्टेबल आंगनवाड़ी केंद्र खोला गया है? और इसका सही उत्तर है मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर में यह जो पोर्टेबल आंगनवाड़ी केंद्र खोला गया है, पोर्टेबल शब्द से आप कुछ समझ पा रहे होंगे तो मैं आपको अच्छे से और बताता हूं कि दरअसल जैसे कि यह आंगनवाड़ी केंद्र खोला गया और मान लीजिए कोई प्राकृतिक आपदा आती है, जैसे बाढ़ आती है या भूकंप आता है या कोई भी ऐसी प्राकृतिक आपदा जिससे यह आंगनवाड़ी जहां पर स्थित है वहां पर इसका उपयोग नहीं हो पा रहा है, तो इस आंगनवाड़ी को खोल करके, इसके पार्ट्स को खोल करके इसको नई जगह पर इसके पूरे ढांचे को फिर से तैयार कर दिया जाएगा, असेंबल कर दिया जाएगा, इसलिए इसे पोर्टेबल आंगनवाड़ी केंद्र कहा गया है। अगला प्रश्न है, बिहार के किस औद्योगिक संस्थान की टीमों ने दुर्गम बर्फीले पर्वतीय इलाकों में इलेक्ट्रिक बस को लिथियम से चलाने में सफलता पाई है? और इसका सही उत्तर है आईआईटी पटना। अगला प्रश्न है, बिहार से वर्ष 2021 के लिए नटराजन सम्मान हेतु चयनित किया गया है और इसका सही उत्तर है सलिल सुधाकर। अगला प्रश्न है, इथेनॉल संवर्धन नीति, इस बात पे जरा ध्यान रखिएगा, इथेनॉल संवर्धन नीति लागू करने वाला बिहार देश का कौन सा राज्य है? और इसका सही उत्तर है पहला राज्य है। इथेनॉल संवर्धन नीति अभी भारत में किसी राज्य ने शुरू नहीं की है। इस नीति को लाने का मुख्य उद्देश्य यह था कि बिहार में इथेनॉल बनाया जाए, इसका उत्पादन हो सके, और यह क्यों हो सके इसके लिए जानना जरूरी है कि इथेनॉल है क्या। दरअसल जो हम पेट्रोलियम पदार्थ यूज करते हैं, स्पेशली जो पेट्रोल हम यूज करते हैं गाड़ियों में, उसमें इथेनॉल का उपयोग 20 से लेकर 25% तक किया जा सकता है। अगर हम पेट्रोल में इतना इसको मिला देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगी, गाड़ी हमारी चलती रहेगी और इससे जो है कि जो पर्यावरण प्रदूषण है वह भी कम होगा। तो अगर इसका उत्पादन हो सके उसके लिए यह नीति लाई गई है और इसके लिए किस फसल का उपयोग किया जाएगा तो वह है मक्का। मक्का जिसमें शर्करा होता है उससे यह फसल, यह नीति लाई गई है इथेनॉल के उत्पादन के लिए। ठीक है, अगला प्रश्न है, मार्च 2021 को केंद्र सरकार के महत्वाकांक्षी कार्यक्रम ग्राम उजाला योजना की शुरुआत बिहार के किस जिले से की गई है? और इसका सही उत्तर है भोजपुर से। भोजपुर में एक शहर है आरा, वहां से इस योजना की शुरुआत की गई है। और इस योजना को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य यह था कि जो बिजली का उत्पादन है, जो बिजली उत्पादन है उसमें क्या होता था कि हम बल्ब का, साधारण बल्ब का जो इस्तेमाल करते थे उससे उसका कंजम्पशन ज़्यादा होता था। तो उस कंजम्पशन को कम करने के लिए एलईडी बल्ब बल्ब का इस्तेमाल किया जा सके, उसके लिए यह योजना लाई गई। अब यहाँ पे सवाल उठता है कि एलईडी बल्ब तो बहुत महंगे होते हैं, तो उसके लिए क्या उपाय था? तो यह योजना दरअसल इसी उपाय के लिए थी, ग्राम उजाला योजना, कि जो एलईडी बल्ब हैं वह मात्र दस रुपए में लोगों तक उपलब्ध हो सकें। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार सरकार ने प्रवेशोत्सव 2021 कार्यक्रम की शुरुआत किस लिए की थी? प्रवेशोत्सव 2021 जो कार्यक्रम था वह बिहार सरकार ने स्कूलों में एडमिशन यानी कि नामांकन ज्यादा हो सके इसके लिए शुरू की थी। और अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई है, असर रिपोर्ट आई है, असर 2021 रिपोर्ट आई है। और इस रिपोर्ट के माध्यम से भी यह पता चलता है कि इस योजना का लाभ हमें मिला है, यानी कि जो इस योजना के आने से हमें फायदा हुआ वह यह कि नामांकन में वृद्धि हुई है बिहार में। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला मेगा फूड पार्क खोला जाएगा? और इसका सही उत्तर है मुजफ्फरपुर। मुजफ्फरपुर में पहला मेगा फूड पार्क जो खोला जा रहा है उसका मुख्य उद्देश्य यह है कि बिहार में जो उत्पादक है और जो प्रोसेसर है यानी कि प्रसंस्करण करता है, उनके बीच में एक ऐसा तंत्र डेवलप हो जिससे कि किसानों को उचित आमदनी मिल सके। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में स्थित गुवारीडीह टीले को ऐतिहासिक स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा? और इसका सही उत्तर है भागलपुर जिला है। अगला प्रश्न है, मार्च 2021 में बिहार दो हरित शहरों वाला देश का पहला राज्य बना है, वे शहर कौन से हैं? पहला है राजगीर और दूसरा है बोधगया। दरअसल क्या था कि बिहार में इन दो जिलों को जो चुना गया है इसका मुख्य उद्देश्य यह था कि जो ये शहर हैं, जितना अपना बिजली का उत्पादन हो रहा है और इसका जो कंजम्पशन है, इसके लिए, इस कंजम्पशन के लिए यह अपना उत्पादन खुद हासिल कर सके। मतलब सौर ऊर्जा के माध्यम से यहाँ पर पैनल लगाए जाएंगे और जितनी इनकी आवश्यकता है उसकी आपूर्ति ये शहर स्वयं करेंगे।
अगला प्रश्न है, बिहार के कितने पंचायती राज संस्थानों का चयन राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 के लिए किया गया है? और इसका सही उत्तर है 12। यह पंचायती राज संस्थाओं को जो ये राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाता है, यह कब दिया जाता है? यह दिया जाता है पंचायती राज दिवस में, यानी कि 24 अप्रैल को हर वर्ष दिया जाता है। तो फिलहाल बिहार में कितने ऐसे पंचायती राज संस्थानों को मिला है? 12 संस्थानों को। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में उच्च स्तर की मैग्नीशियम चट्टान की खोज की गई है? और इसका सही उत्तर है औरंगाबाद। अगला प्रश्न है, चर्चा में रहे बिहार से जुड़े किस स्वतंत्रता सेनानी की आत्मकथा मेरा जीवन संघर्ष अमेरिका के वेस्लियन विश्वविद्यालय में पढ़ाई जाएगी? और इसका सही उत्तर है स्वामी सहजानंद सरस्वती। स्वामी सहजानंद सरस्वती बिहार के एक ऐसे व्यक्तित्व हैं जिन्होंने भारत की आज़ादी की लड़ाई में भी अपना बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान दिया है और आज़ादी की लड़ाई के समय ही जो किसान आंदोलन था उसके ये अगुआ नेता भी थे। उसी दौरान इन्होंने अपनी जीवनी लिखी थी जिसका नाम था मेरा जीवन संघर्ष, और इसी की पढ़ाई जो है अब अमेरिका के वेस्लियन विश्वविद्यालय में कराई जाएगी। तो हमारा सही उत्तर है स्वामी सहजानंद सरस्वती। अगला प्रश्न है, बिहार के स्वामी नंदन प्रसाद के नाम पर, बिहार के स्वामी नंदन प्रसाद के नाम पर डाक विभाग द्वारा स्टाम्प जारी किया गया है। क्या जारी किया गया है? स्टाम्प। यह किस क्षेत्र से जुड़े व्यक्ति हैं? और इसका सही उत्तर है चिकित्सा से जुड़े व्यक्ति हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर भारत की पहली बायोडीजल रिफाइनरी कहाँ स्थापित की जाएगी? और इसका सही उत्तर है पटना में। अब आपको मैं बताऊं कि ये बायोडीजल रिफाइनरी से आप क्या मतलब समझ रहे हैं। दरअसल ये जो बायोडीजल है इसे हम ईंधन के रूप में उपयोग कर सकते हैं और यह इस प्रकार का ईंधन होता है जिससे पर्यावरण प्रदूषण भी जिससे पर्यावरण प्रदूषण भी 80% कम होता है। अगला प्रश्न है, बिहार के किस व्यक्ति की रचना elevation of life Asia book of record में शामिल हुई है? रचना का नाम क्या है? एलिवेशन ऑफ लाइफ। और किस में शामिल हुई है? एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में। और यह किस व्यक्ति की है? अनुराग आनंद की है, जो कि बिहार के मोतिहारी जिले से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में डागमारा पन बिजली परियोजना शुरू की जाएगी? अब यहां पर देखिए, डागमारा पन बिजली परियोजना, डागमारा पन बिजली परियोजना में यह तो डागमारा तो उसका नाम हो गया, लेकिन पन बिजली परियोजना अगर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूं। जब जो पानी है जब ऊंचाई से गिरता है तो उसकी गतिज ऊर्जा को, किसको? गतिज ऊर्जा को हम किसमें बदल देते हैं?
इसकी गतिज ऊर्जा को हम विद्युत ऊर्जा में बदल देते हैं। तो यह गतिज ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में बदलती है तो इसे हम पन बिजली परियोजना कहते हैं। तो यह कहाँ खोली जा रही है? सुपौल जिले में खोली जा रही है। अगला प्रश्न है, बिहार में भूमि सुधार के लिए किस सॉफ्टवेयर की शुरुआत की गई है? और इसका सही उत्तर है चक बिहार। बिहार में जो चकबंदी के लिए, वहां की जमीनों की चकबंदी के लिए इस सॉफ्टवेयर की शुरुआत की गई है, जिसका श्रेय जिन्हें राजनीति में सुशासन बाबू कहा जाता है बिहार में, यानी कि नीतीश कुमार जो वहां के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने शुरू करवाई है। अगला प्रश्न है, यूनिवर्सल पेंशन योजना, कौन सी योजना है? यूनिवर्सल पेंशन योजना लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? और इसका सही उत्तर है झारखंड। अब यह जो झारखंड है, यह पहला ऐसा राज्य है जो यूनिवर्सल पेंशन योजना जो लेकर आ रहा है। यूनिवर्सल पेंशन योजना से क्या आप समझ रहे हैं आप? दरअसल पेंशन योजना तो बहुत सारी हैं, हर राज्य में है, केंद्र की भी योजना है। यह थोड़ी सी अलग है, यह सभी वर्गों के लिए योजना रहेगी, लेकिन इसमें बस इतना अंतर रहेगा कि इस योजना का लाभ 60 वर्ष से अधिक उम्र के उन्हीं लोगों को मिलेगा जो कि टैक्स पेयर नहीं है, या तो फिर जिनके परिवार में जिनके परिवार में भी कोई टैक्स पेयर नहीं है। अगला प्रश्न है, 22 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व जल दिवस के अवसर पर भारत में वर्षा जल के समुचित संग्रहण को सुनिश्चित करने के लिए किस अभियान की शुरुआत की थी? आप तारीख पे गौर कीजिए, 22 मार्च 2021 को इस अभियान की शुरुआत की गई। 22 मार्च 2021 को अभियान शुरू किया गया। उस दिन कौन सा दिवस था? विश्व जल दिवस था। और विश्व जल दिवस के दिन जल शक्ति अभियान कैच द रेन, इस भाषण में उन्होंने कहा था कि कैच द रेन, जहां भी गिरे पानी और जब भी गिरे पानी। ठीक है, अगला प्रश्न है, 6 से 9 मार्च 2021 तक नई दिल्ली विश्व पुस्तक मेला का 29वां संस्करण आयोजित किया गया था। अब इस 29वें संस्करण की थीम क्या थी? इस 29वें संस्करण की थीम थी राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020। 21वीं शताब्दी में भारत की यह पहली शिक्षा नीति है जो आई है, और इस शिक्षा नीति के बारे में लोगों के लोगों को पर्याप्त जानकारी नहीं है कि इससे क्या फायदे हो सकते हैं। इसी के तहत इस आयोजन में यह थीम रखी गई जिससे लोगों को ज्यादा से ज्यादा इस बारे में पता चल सके। अगले प्रश्न की ओर आते हैं।
ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? अब देखिए, इसका सही उत्तर है आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स जारी करता है। अब इस ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स की अगर मैं ताजा रिपोर्ट बताऊं तो वर्ष 2020 की रिपोर्ट जो कि वर्ष 2021 में आई थी, इसके अनुसार 10 लाख की आबादी, 10 लाख से अधिक आबादी वाला जो सबसे रहने लायक योग्य जिला है वह कौन सा है? बेंगलुरु। और 10 लाख से कम आबादी वाला रहने लायक सबसे योग्य जिला जो देश में है, 10 लाख से जो कम आबादी वाला सबसे योग्य जिला जो है वह है शिमला। तो यह भी पूछा जा सकता है, अगर यह ना पूछे कि यह किसके द्वारा द्वारा जारी किया जा सकता है, तो इस हिसाब से कि सबसे ज़्यादा आबादी 10 लाख में और 10 लाख से कम में सबसे बेहतरीन जिला कौन सा है, तो वह बेंगलोर और शिमला है। ठीक है, और इस तरह के प्रश्न पहले भी बिहार पीसीएस में पूछे जाते रहे हैं। तो अगले प्रश्न की ओर ध्यान देते हैं कि शहरों और ग्रामीण क्षेत्रों में कचरे को कम करने में लगे हुए विद्यार्थियों, स्वयं सहायता समूहों, सफाई कर्मचारियों आदि के लिए कौन सी फेलोशिप स्टार्ट की गई है? और इसका सही उत्तर है Swachhata Sarathi fellowship waste to wealth mission. तो ये पूरा नाम है Swachhata Sarathi fellowship waste to wealth mission. अगले प्रश्न में आते हैं, हाल ही में केंद्रीय प्रतिष्ठान पावर ग्रिड कॉरपोरेशन ने ऑफ इंडिया ने कौन सी एक ई ट्रेडिंग पोर्टल लॉन्च की, ई ट्रेडिंग पोर्टल को लॉन्च किया है और यह पोर्टल का नाम है प्रणीत। दरअसल यह प्रणीत पोर्टल को लॉन्च करने का मुख्य उद्देश्य यह था कि power grid corporation of India limited जो अपना कार्य करता है उसके लिए वह पेपरलेस हो सके। ठीक है, अब अगले प्रश्न की ओर आते हैं। वर्ष 2021 में भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में 7 वॉट और 12 वॉट के सबसे सस्ते एलईडी बल्ब, यानी कि जिसकी कीमत सिर्फ दस हजार रुपए होगी, प्रदान करने के लिए किस कार्यक्रम की शुरुआत की गई? ग्राम उजाला कार्यक्रम। इस बारे में अभी आपको मैंने बताया था कि इसकी शुरुआत बिहार से ही हुई थी और इस योजना का मुख्य उद्देश्य ही यही था कि सिर्फ दस रुपए में ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को सात वॉट और बारह वॉट के एलईडी बल्ब मिल सकें। ठीक है, अगला प्रश्न है, वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट कौन जारी करता है? कौन सी रिपोर्ट है, इस पे ध्यान दीजिएगा, वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट, और इसका जारी करता है सतत विकास समाधान नेटवर्क। अब यह रिपोर्ट तो आ ही गई, लेकिन सवाल तो यह भी बिहार पीसीएस में पूछा जा सकता है कि इसमें पहला स्थान किसका था और भारत का स्थान कौन सा है। तो अगर मैं इसमें बताऊं पहला स्थान, तो पहला स्थान इसमें था फिनलैंड का। और भारत का स्थान इसमें एक सौ छप्पन देशों में अगर था तो वह था एक सौ छत्तीसवां। तो तीन बातें हमारी क्लियर हो गई कि वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट कौन जारी करता है, सतत विकास समाधान नेटवर्क जारी करता है। इसमें पहला स्थान हालिया रिपोर्ट में किसका है 2020 की, तो पहला स्थान फिनलैंड का है और उसके बाद भारत का स्थान पूछे तो भारत का स्थान एक सौ छत्तीसवां है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। मेरा राशन ऐप का शुभारंभ, कौन सी ऐप है? मेरा राशन ऐप का शुभारंभ किस योजना के तहत किया गया है? तो इसका सही उत्तर है one nation one ration card. दरअसल यह ऐप मेरा राशन ऐप इसलिए शुरू की गई थी, अभी आपने कोरोना काल में देखा होगा कि जो भारत के, मान लीजिए Bihar राज्य के कुछ मजदूर हैं और वह गुजरात में हैं, तो समस्या यह आ रही थी कि उनका जो राशन कार्ड है और उनके हक का जो राशन है वह Bihar में ही उनके राशन कार्ड के द्वारा मिल पा रहा था, गुजरात में नहीं मिल पा रहा था। तो भारत सरकार ने यह ऐप लॉन्च की और इसके लिए यह योजना थी one nation one ration card. इसके द्वारा यह हुआ कि कोई भी व्यक्ति Bihar का या किसी भी राज्य का किसी अन्य राज्य में है भारत में, तो उसे अपने हक का राशन आसानी से उपलब्ध हो सके। अगला प्रश्न है, डिजिटल विश्वविद्यालय शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? उसका सही उत्तर है केरल। अगला प्रश्न है, भारत बांग्लादेश मैत्री सेतु, भारत बांग्लादेश मैत्री सेतु किस नदी पर बना हुआ है? और इसका सही उत्तर है फेनी नदी पर। जो दक्षिण त्रिपुरा है और बांग्लादेश का रामगढ़ है, इन दोनों को जोड़ने के लिए, यानी कि भारत और बांग्लादेश के बीच में परिवहन के लिए एक सेतु बनाया गया है जिसका नाम है भारत बांग्लादेश मैत्री सेतु, और यह इसे पूर्वोत्तर का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, सीतागढ़ी हिल्स के जुलजुल पहाड़ के पास एक टीले के नीचे बौद्ध मठ की खोज की गई है। सीतागढ़ी हिल्स किस राज्य में स्थित है? और इसका सही उत्तर है झारखंड। अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में केके बिरला फाउंडेशन द्वारा तीसवां बिहारी पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? और इसका सही उत्तर है मोहन कृष्ण बोहरा, जिन्हें तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के उपन्यास के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। लेकिन अभी हाल ही में मार्च महीने में इसी वर्ष 2022 में इकतीसवां पुरस्कार घोषणा भी हो गई। इकतीसवां बिहारी पुरस्कार 2021 की घोषणा की गई है और जिसके लिए दिया गया है यह पुरस्कार मधु काकरिया को। मधु काकरिया जी ने इसके लिए हम यहाँ के थे, हाँ उन्होंने एक उपन्यास लिखा था हम यहाँ के थे, उसके लिए यह पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न देखें, वर्ष 2021 में केके बिरला फाउंडेशन द्वारा 2020 का व्यास पुरस्कार, और यह व्यास पुरस्कार भी तीसवां ही था, तो तीसवां व्यास पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो उसका सही उत्तर है शरद पगारे।
जिन्हें यह दिया गया है वह है पाटलिपुत्र की साम्राज्ञी नामक एक उनकी रचना है, इसके लिए दिया गया था। और यह भी, इसका भी इकतीसवां पुरस्कार यानी कि इकतीसवां व्यास पुरस्कार भी अभी हाल ही में दिया गया है, जो दिया गया है असगर वजाहत को। और असगर वजाहत ने एक नाटक लिखा था जिसका नाम था महाबली, उसके लिए यह दिया गया है। अगला प्रश्न है, मार्च 2021 में किस सरकार ने देशभक्ति बजट पेश किया है? भारत की ही सरकार है और यह राज्य सरकार की बात यहां पे हुई है इस प्रश्न में। दिल्ली सरकार ने देशभक्ति बजट पेश किया है और यह देशभक्ति बजट जो पेश किया गया है उसमें उन्होंने जो वजह बताई है वह यह बताई है कि भारत की स्वतंत्रता के पचहत्तरवीं वर्षगांठ होने वाली है और उससे कुछ जुड़े हुए लक्ष्य इस बजट में रखे गए हैं, इसलिए इस बजट का नाम उन्होंने क्या रख दिया था, देशभक्ति बजट। अगला प्रश्न भी कुछ इसी से जुड़ा हुआ है। आज़ादी का अमृत महोत्सव, आपने यह शब्द कई बार सुना होगा। आज़ादी का अमृत महोत्सव का शुभारंभ कब हुआ? और इसका सही उत्तर है 12 मार्च 2021 को। आज़ादी के अमृत महोत्सव का शुभारंभ 12 मार्च 2021 को हुआ और यह भी इसीलिए हुआ था कि भारत की आज़ादी के 75 वर्ष पूरे होने तक यह महोत्सव मनाया जाएगा। तो अभी आप हर जगह न्यूज़ में, खबरों में सुन रहे होंगे कि आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत यह यह काम किया गया या कुछ ऐसा इवेंट किया गया। तो इस तरह से यह प्रोग्राम चलता आ रहा है और जो कब तक चलेगा? यह प्रोग्राम चलेगा 15 अगस्त 2023 तक। 15 अगस्त 2023 तक चलता ही रहेगा हर हफ्ते। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले तीसरे बल्लेबाज कौन है? अभी हाल ही में वेस्टइंडीज के बल्लेबाज हैं कीरोन पोलार्ड। इन्होंने एक ओवर में यानी कि छह गेंद में छह छक्के लगाए हैं। इसके पहले दो और ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने छह गेंद में छह छक्के लगाए हैं। एक तो है हमारे भारत के युवराज सिंह, 2007 में उन्होंने छह बॉल में छह छक्के मारे थे जो कि टी ट्वेंटी मैच था, और उसी दौरान हर्षल गिब्स ने 50 ओवर के मैच में भी छह गेंद में छह छक्के उसी वर्ष मारे थे। उसके बाद कीरोन पोलार्ड ने भी 2021 में छह गेंद में छह छक्के मारे हैं। तो अभी तक में तीन ही ऐसे बल्लेबाज हुए हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 10,000 रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला बल्लेबाज, पुरुष नहीं है, महिला बल्लेबाज कौन है? मिताली राज। मिताली राज भारत की पहली ऐसी महिला है क्रिकेट खिलाड़ी जिन्होंने 10,000 अंतर्राष्ट्रीय रन बनाए हैं।
अब चूंकि ये भारत की बात हो रही थी तो पहली है, अगर बात हो विश्व में इनका स्थान कौन सा है तो विश्व में इनका स्थान है सेकंड, यानी कि दूसरा। तो इसके पहले पहली महिला कौन है जिन्होंने दस हजार रन बनाए थे? तो उनका नाम था इंग्लैंड की चार्लोट एडवर्ड्स। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत सरकार द्वारा शुरू किए गए कोविड नाइनटीन राहत मिशन के अंतर्गत मिशन सागर का संबंध किस क्षेत्र के देशों से है? और इसका सही उत्तर है हिंद महासागर क्षेत्र। दरअसल हिंद महासागर क्षेत्र से जुड़े हुए जितने भी देश हैं जो उससे लगे हुए हैं, उन देशों के लिए भारत सरकार ने कोविड नाइन्टीन राहत मिशन शुरू किया था और इसका जो मिशन का नाम रखा गया था वह था मिशन सागर। तो हमारा सही उत्तर है हिंद महासागर क्षेत्र। अगला प्रश्न है, नीता अंबानी, नीता अंबानी को तो आप जानते ही होंगे। नीता अंबानी ने महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए कौन सा डिजिटल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? और इस प्लेटफॉर्म का नाम है हर सर्कल। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर आते हैं। वर्ष 2021 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के महानिदेशक का पदभार किस भारतीय ने संभाला है? किसी भारतीय ने संभाला है और उस भारतीय का नाम है अजय माथुर। ठीक है, अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में किसे इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन यानी कि ए आई बी ए की चैंपियन और वेटरन समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो इसका सही उत्तर है एमसी मैरी कॉम। और एमसी मैरी कॉम ऐसी भारतीय महिला हैं जिन्होंने विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप को आठ बार जीता है और इसी वजह से ही यह इस समिति की अध्यक्ष बन पाई हैं, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, संयुक्त सैन्य अभ्यास डस्टलिक टू किन दो देशों के बीच आयोजित किया जाता है? अब इसका सही उत्तर है भारत और उज्बेकिस्तान के बीच यह डस्टलिक टू जो है आयोजित किया जा रहा है। सबसे पहला इसका शुभारंभ हुआ था वर्ष 2019 में और उसके बाद यह तय हुआ कि हर दो दो साल में यह डस्टलिक युद्धाभ्यास किया जाएगा। किन दो देशों के बीच में? भारत और उज्बेकिस्तान के बीच में। अगला प्रश्न है, डेजर्ट फ्लैग युद्धाभ्यास, फिर से देखिए, डेजर्ट फ्लैग युद्धाभ्यास किस देश द्वारा आयोजित एक वार्षिक बहुपक्षीय युद्धाभ्यास है? और इसका सही उत्तर है संयुक्त अरब अमीरात। संयुक्त अरब अमीरात ने एक ऐसा युद्धाभ्यास शुरू किया जिसका नाम उन्होंने रखा है डेजर्ट फ्लैग। और इस युद्धाभ्यास में कहीं ज्यादा देश, सिर्फ दो देश नहीं, दो से कहीं ज्यादा, अभी हाल ही में सत्रह देशों ने पार्टिसिपेट किया था जिसमें भारत, पाकिस्तान और चाइना भी शामिल थे।
अगला प्रश्न है, किस देश ने बच्चों के पाठ्यक्रम में महाभारत और रामायण को सम्मिलित किया है? और इसका सही उत्तर है सऊदी अरब। सऊदी अरब ने क्या किया है कि अपने जो स्कूल के पाठ्यक्रम हैं वहां पर महाभारत एवं रामायण को शामिल किया है और ना सिर्फ महाभारत एवं रामायण को शामिल किया है बल्कि वहां पर आयुर्वेद से संबंधित जो अध्ययन है वह भी पाठ्यक्रम में जोड़ा गया है। अगला प्रश्न है, मार्च 2021 में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस देश की स्वतंत्रता के स्वर्ण जयंती समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए थे? तो इसका सही उत्तर है बांग्लादेश। अभी मार्च 2021 में 26-27 मार्च को दो दिनों के लिए प्रधानमंत्री जी बांग्लादेश गए हुए थे और दरअसल उसी समय भारत जो बांग्लादेश है उसके आज़ाद हुए 50 वर्ष पूरे हुए थे और इसी उपलक्ष्य में वहां पे समारोह आयोजित किया गया था और जिसमें उन्हें मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया था। अगला प्रश्न है, संकल्प से सिद्धि कौन सा अभियान है? संकल्प से सिद्धि अभियान का उद्देश्य है, क्या उद्देश्य है? आदिवासी बहुल गांव के वन धन विकास केंद्रों को सक्रिय करना। मतलब वहां के जो वन धन विकास केंद्र हैं, कहां पे? जिन गांवों में आदिवासी बहुल हैं, मतलब बहुसंख्यक आबादी में है, वह चिन्हित गांव है, वहीं पे यह संकल्प से सिद्धि अभियान चलाया जाएगा। अगला प्रश्न है, वैश्विक बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया जाता है? और इसका सही उत्तर है 26 अप्रैल को हर साल वैश्विक बौद्धिक संपदा दिवस मनाया जाता है। और इस दिवस को मनाने का जो मुख्य उद्देश्य है वह यह है कि बौद्धिक संपदा के प्रति लोग जागरूक हो सकें। आपने कुछ शब्द सुने होंगे, जैसे पेटेंट सुना होगा, कॉपीराइट सुना होगा, तो यह जो है यह बौद्धिक संपदा होती है, तो इसके प्रति लोग जागरूक हो सकें, इसके लिए यह हर साल 26 अप्रैल को मनाया जा रहा है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में मानव हाथी संघर्ष को रोकने हेतु शुरू किए गए रिहैब कार्यक्रम में किस अनूठी पद्धति का प्रयोग किया गया है? यह अनूठी पद्धति जो है इसका नाम रखा गया है मधुमक्खी बाड़। यह इस पद्धति के माध्यम से किया यह जाएगा कि दरअसल हाथी और मानव का जो संघर्ष है, जो एक अपनी जगह से दूसरी जगह पर आ रहे थे, जहां पे मानव बसते हैं और जहां पे हाथी बसते हैं, इनका आपस में एक टकराव हो रहा था। इस टकराव को रोकने के लिए, मतलब आवाजाही को रोकने के लिए कौन सी योजना शुरू की गई? मधुमक्खी बाड़। ठीक है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में घोषित सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म का पुरस्कार किसे दिया गया है? और इसका सही उत्तर है छिछोरे। आपको याद होगा छिछोरे वही फिल्म है जिसमें जो अभिनेता है बिहार राज्य से ही संबंधित है, जिनका नाम है सुशांत सिंह राजपूत।
सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फिल्म, अब यहाँ पे हुई थी सर्वश्रेष्ठ हिंदी फिल्म की बात हुई थी पिछले प्रश्न में, लेकिन यहाँ पे हम बात कर रहे हैं सर्वश्रेष्ठ फिल्म की बात। तो जब सर्वश्रेष्ठ फिल्म की बात होगी तो यह पुरस्कार किसे दिया गया था? तो यह पुरस्कार दिया था Marakkar lion of the Arabian sea, और यह मलयालम फिल्म है। ठीक है, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार, सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया? दो लोगों को यह पुरस्कार दिया गया था। एक तो हिंदी फिल्म भोंसले के लिए मनोज वाजपेयी को यह पुरस्कार दिया गया था और दूसरा तमिल फिल्म असुरन के लिए धनुष को यह पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे दिया गया? यह पुरस्कार अभिनेत्री कंगना रानावत को उनके दो फिल्मों के लिए दिया गया था। पहली तो थी कि Manikarnika the queen of the Jhansi और दूसरी थी पंगा। इन दोनों फिल्मों के लिए सम्मिलित रूप से सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार इन्हें दिया गया था। और इससे संबंधित जो सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार हैं उनसे संबंधित कुछ तथ्य हैं जिन पे हमें ध्यान रखना है। जैसे कि सर्वश्रेष्ठ बाल फिल्म कौन सी है तो वह है कस्तूरी। श्रेष्ठ निर्देशक कौन से हैं तो संजय पूरन सिंह चौहान, और इनकी फिल्म जो थी हिंदी फिल्म थी बहत्तर हुरे, उसके लिए यह पुरस्कार उन्हें दिया गया था। एक और तथ्य है कि फिल्मों के लिए सबसे ज्यादा अनुकूल राज्य किसे माना गया है? सिक्किम को माना गया है। किसमें? सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के अंतर्गत। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर आते हैं। मार्च 2021 में भारत के संस्कृति मंत्रालय द्वारा गांधी शांति पुरस्कार, गांधी शांति पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? तो यह पुरस्कार दिया गया था बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान। यह नाम आपको सुना सुना अगर लग रहा है और नहीं भी लग रहा है तो भी मैं बता दूं कि बांग्लादेश का राष्ट्रपिता इन्हीं को कहा जाता है और संस्कृति मंत्रालय ने, भारत के संस्कृति मंत्रालय ने गांधी शांति पुरस्कार 2020 बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान जी को दिया है और अभी हाल ही में 2021 में इनकी सौवीं वर्षगांठ थी। ठीक है, अगला प्रश्न है, रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज 2021 का आयोजन कहाँ किया गया? रोड सेफ्टी वर्ल्ड सीरीज जो आयोजित की गई थी वह उसका मुख्य लक्ष्य यह था रोड सेफ्टी के प्रति बहुत ही ध्यान अपना दे सकें और जागरूक हो सकें, उसके लिए यह सीरीज चलाई गई थी जिसमें कि पुराने जो क्रिकेट खिलाड़ी हैं जो कि रिटायरमेंट ले चुके हैं वह इस सीरीज का हिस्सा थे और दुनिया भर के देशों से आए हुए खिलाड़ी थे। वह छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले में यह खेल खेल रहे थे और यह बात है मार्च 2021 की। अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में दूसरी बार वर्ल्ड रैंकिंग में, कब की बात हो रही है? 2021 की, दूसरी बार वर्ल्ड रैंकिंग में पहला स्थान हासिल करने वाले भारतीय पहलवान हैं और इसका सही उत्तर है बजरंग पुनिया। बजरंग पुनिया दो बार वर्ल्ड रैंकिंग में पहले स्थान पर आ चुके हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में भारत की किस महिला पहलवान ने वर्ल्ड रैंकिंग में पहला स्थान हासिल किया है? पहला स्थान हासिल करने वाली महिला है विनेश फोगाट। ठीक है, अगला प्रश्न है, इक्यावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार किस सुप्रसिद्ध फिल्म अभिनेता को दिया गया है? और इसका सही उत्तर है रजनीकांत जी को। रजनीकांत जी को इक्यावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न है, चर्चा में रहा टेबल माउंटेन नेशनल पार्क किस देश में स्थित है? और यह इसका सही उत्तर है दक्षिण अफ्रीका में। दक्षिण अफ्रीका में अभी हाल ही में इस नेशनल पार्क में आग लग गई थी, जिस वजह से यह चर्चा में था। अगला प्रश्न है, 8 अप्रैल 2021 को शुरू की गई सार्थक पहल किससे संबंधित है? यह जो सार्थक पहल है यह कब शुरू की गई थी? 8 अप्रैल 2021 को। और यह संबंधित किससे है? तो यह शिक्षा से संबंधित है, लेकिन शिक्षा में भी किस वजह से संबंधित है? तो जो हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति, हमारी राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो अभी नई आई है, उसके बारे में लोगों को जागरूक करने के लिए और उस शिक्षा नीति को सफल करने के उद्देश्य से सार्थक पहल लॉन्च की गई है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? और इसका सही उत्तर है जस्टिस नाथुलापति वेंकट रमन्ना, जो कि भारत के 48वें मुख्य न्यायाधीश हैं। अगला प्रश्न है, भारत के प्रथम मानवयुक्त अंतरिक्ष मिशन गगनयान में सहयोग हेतु इसरो ने, किस संस्थान ने, इसरो ने किस देश की अंतरिक्ष एजेंसी के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो दरअसल भारत जो चाहता था अपने गगनयान अभियान के लिए, उसने इसरो ने उसके लिए फ्रांस के साथ में कुछ समझौते किए हैं, जिससे उनको कुछ तकनीकी सहायता मिल सके और उनका काम थोड़ा आसान हो सके। अगला प्रश्न देखते हैं, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? और इसका सही उत्तर है 140वां। यह जो वैश्विक लैंगिक अंतराल रिपोर्ट है, यह जारी करता कौन है? वैश्विक आर्थिक मंच जारी करता है। और इसमें भारत का स्थान चूंकि 140वां है, तो कितने देशों में है? कुल मिलाकर 156 देशों के बीच में यह रिपोर्ट तैयार की गई, जिसमें भारत का स्थान 140वां था। और अगर पहला स्थान पूछ ले कौन था, तो पहला स्थान था आइसलैंड का।
ठीक है, अगला प्रश्न है, किस देश ने जानवरों के लिए दुनिया की पहली कोविड वैक्सीन बनाई है? और इसका सही उत्तर है रूस। पिछले साल 2021 में रूस ने जानवरों के लिए पहली कोविड वैक्सीन बनाई। अगला प्रश्न है, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किए गए वैश्विक ऊर्जा रूपांतरण सूचकांक 2021 में पहले स्थान पर कौन सा देश है? और इसका सही उत्तर है स्वीडन। जारीकर्ता इसका भी कौन है? विश्व आर्थिक मंच है। यह आपको इसका ध्यान रखना होगा, जारीकर्ता कौन है, पहला स्थान किसका है, भारत का स्थान कौन सा है। तो पहला स्थान है स्वीडन का और भारत का स्थान है यहाँ पे सतासीवां। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में दुर्लभ डिस्क फुटेड चमगादड़ की खोज की गई है? और इसका सही उत्तर है मेघालय। मेघालय राज्य में डिस्क फुटेड चमगादड़ मिला है और यह डिस्क फुटेड चमगादड़ जो है यह देखने में ठीक उसी प्रकार का है जैसे कि डिस्क की साइज होती है, जैसे उसका शेप होता है। अगला प्रश्न है, अप्रैल 2021 को केंद्र सरकार ने किस भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक का किसे भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया है? और इसका सही उत्तर है शिव सुब्रमण्यन रमण। अगला प्रश्न है, वरुण नौसेना युद्धाभ्यास 2021 किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ? जो वरुण नौसेना युद्धाभ्यास है यह भारत और फ्रांस के बीच में दो दो वर्ष के अंतराल में शुरू होता है। सबसे पहले यह वर्ष 2019 में शुरू हुआ था और उसके बाद अभी 2021 में फिर से हुआ था। अगला प्रश्न है, हाइड्रोजन गोलमेज सम्मेलन हाइड्रोजन गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किस देश के नेतृत्व में किया गया है? इसका सही उत्तर है भारत के नेतृत्व में यह सम्मेलन का आयोजन किया गया था और इसका मुख्य उद्देश्य था कि हाइड्रोजन एनर्जी का उपयोग किस प्रकार से भविष्य में किया जा सके, उसके क्या तरीके हों और क्या रास्ते हों, इस पर चर्चा की जानी थी। अगला है प्रश्न, believe what life and cricket taught me किसकी आत्मकथा है? यह किताब पिछले साल सुरेश रैना जी ने लखनऊ में विमोचित की है और यह उनकी आत्मकथा है जिसके बारे में उन्होंने विशेषता जो इन्होंने अपनी बात बताई है, क्रिकेट से संबंधित बातें इसमें बताई हैं कि क्रिकेट में उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो सीखी हैं, जैसे उन्होंने सचिन तेंदुलकर के बारे में बताया कि उन्होंने क्या बताया है, उनको क्या सिखाया है, महेंद्र सिंह धोनी से उनकी किस प्रकार की दोस्ती थी, कुल मिला के यही सब बातें इसमें हैं। अगला प्रश्न है, संकल्प से सिद्धि अभियान का उद्देश्य है।
इसका उद्देश्य है आदिवासी बहुल गांव के बंधन विकास केंद्रों को सक्रिय करना। अब यहाँ पे एक प्रश्न बनता है कि यह बंधन विकास केंद्र जिसको सक्रिय किया जाएगा, आखिर यह बंधन विकास केंद्र है क्या? तो दरअसल बंधन विकास केंद्र ऐसे केंद्र बनाए गए हैं जो कि आदिवासी बहुल गांव में मिलते हैं और इन गांवों में यह केंद्र बनाने का मुख्य उद्देश्य जो सरकार का था वह यह था कि स्किल डेवलपमेंट हो सके किसका, आदिवासियों का। अगला प्रश्न, हाल ही में नासा के मार्स परसिवरेंस रोवर ने किस ग्रह पर कार्बन डाइऑक्साइड से ऑक्सीजन बनाई है? और इसका सही उत्तर है मंगल ग्रह। मंगल ग्रह पर मार्स परसिवरेंस रोवर ने यह ऑक्सीजन बनाई है किससे? कार्बन डाइऑक्साइड से। अब इसमें आप एक सवाल देखिए कि रोवर क्या होता है। रोवर एक ऐसा रोबोट होता है, जैसे मान लीजिए कि चंद्रयान जो गया था वहां पे भी एक रोवर गया था। रोवर का मुख्य उद्देश्य होता है किसी ग्रह पर जब वो उतरता है किसी मिशन के साथ, तो उस ग्रह पर उतरने के बाद वहां पर अध्ययन करने के लिए एक रोबोट जो है उसकी सतह पर जो चलता है उसको रोवर बोलते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में वित्तीय क्षेत्र के पारिस्थितिकी तंत्र में संपत्ति पुनर्गठन कंपनियों के कामकाज की समीक्षा के लिए आरबीआई ने कौन सी समिति गठित की है? और इसका सही उत्तर है सुदर्शन सेन समिति। अगला प्रश्न है, शहद तथा अन्य मधु उत्पादों को ऑनलाइन उपलब्ध कराने के लिए राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड द्वारा किस पोर्टल की शुरुआत की गई है? और इसका सही उत्तर है मधु क्रांति पोर्टल। दरअसल मधु क्रांति पोर्टल के माध्यम से सरकार यह चाह रही है, स्पेशली जो लॉन्च किया गया है राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड द्वारा, यह बोर्ड यह चाहता है किसान अपनी आय को बेहतर कर सकें और इसके लिए ऑनलाइन बिक्री का सहारा लिया जाएगा, जिसके लिए यह पोर्टल मधुमक्खी क्रांति पोर्टल लॉन्च किया गया है। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र कहां पर है? और इसका उत्तर है रामागुंडम, तेलंगाना। अब इस प्रश्न के बारे में एक बात आपको बताता हूं, आपको समझनी पड़ेगी। सबसे बड़ा तैरता हुआ मतलब जो नदी पे फ्लोटिंग करता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र है, जो पैनल लगे होंगे वो फ्लोटिंग करते हुए लगे होंगे। तो अभी 2021 में खबर आई थी कि रामागुंडम में तेलंगाना राज्य में यह संयंत्र स्थापित हो रहा है और इसकी जो क्षमता है यह 100 मेगावाट बिजली उत्पादित करेगा। अब एक तथ्य और है कि मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर खंडवा जिले में ओमकारेश्वर के पास में एक और फ्लोटिंग कैसा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया जा रहा है, जिसकी क्षमता कितनी होगी? लगभग 600 मेगावाट की।
अब देखिए इससे कहीं ज्यादा है उसकी उत्पादन क्षमता, लेकिन फिलहाल बात यह है कि अगर आपसे प्रश्न में पूछा जाता है और उसके ऑप्शन दिए रहते हैं तो अगर रामागुंडम दिया है, सिर्फ यही दिया है तो उत्तर ये होगा, और अगर आपको ओंकारेश्वर के बारे में पता चलता है उसका ऑप्शन है तो फिर वह होगा खंडवा जिले वाला, और अगर दोनों होते हैं तो फिर आपको इसको चुनना होगा क्योंकि इसका निर्माण पहले पूरा हो जाएगा और 2022-23 से ही यह बिजली उत्पादन करने लगेगा, जबकि खंडवा जो जिले में मध्य प्रदेश में है, जो नर्मदा नदी में, उसमें अभी उत्पादन में अभी समय लगेगा, वो अभी बन रहा है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में भारत के किन स्थानों को सर्वप्रथम क्षय रोग मुक्त घोषित किया गया है? अब यहां पे देखिए कि सर्वप्रथम क्षय रोग मुक्त जिन स्थानों को घोषित किया गया है, पहला तो लक्षद्वीप है, केंद्र शासित प्रदेश है, और दूसरा जम्मू कश्मीर का बड़गाम इलाका है। अब यह बड़गाम क्षेत्र है तो पूरा, इसका मतलब पूरा जम्मू कश्मीर नहीं, सिर्फ बड़गाम क्षेत्र, लेकिन अगर पूरा केंद्र शासित प्रदेश कोई है तो वह है लक्षद्वीप। अगला प्रश्न है, आईपीएल के इतिहास में 350 छक्के लगाने वाला पहला बल्लेबाज है क्रिस गेल हैं, जिन्होंने वेस्ट इंडीज के खिलाड़ी हैं, जिन्होंने पिछले साल 2021 में 350 छक्के लगाए थे। इत्तेफाक से अभी आईपीएल चल भी रहा है और इस बार ये नहीं खेल रहे हैं। अगला प्रश्न है, वर्ष 2021 में यूएई ने किसे देश की पहली महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में नामित किया है? पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं किसकी? यूएई की, और इनका नाम है नोरा अल मातरोशी। अगला प्रश्न है, 7 अप्रैल 2021 को मंगल ग्रह पर अपने 20 वर्ष पूरे करने वाला अंतरिक्ष यान है। मंगल ग्रह पर मार्स ओडिसी नामक अंतरिक्ष यान है जो कि नासा का है, उसने दो बीस वर्ष पूरे कर लिए हैं। मतलब कि 2001 में यह मंगल ग्रह पर पहुंचा था और 7 अप्रैल 2021 को इसे 20 वर्ष पूरे हो चुके हैं। अगला प्रश्न है, अप्रैल 2021 में भारतीय रेलवे ने कोरोना के बढ़ते मरीजों के समक्ष उत्पन्न ऑक्सीजन की समस्या को दूर करने के लिए किस ट्रेन की शुरुआत की थी? और यह पिछले साल सेकंड वेव के टाइम पे यह ट्रेन शुरू हुई थी और जिसका नाम था ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन। अगला प्रश्न है, 16 अप्रैल 2021 को लैंगिक जागरूकता को पैदा करने के उद्देश्य से किस मंत्रालय द्वारा जेंडर संवाद कार्यक्रम शुरू किया गया? तो ग्रामीण विकास मंत्रालय ने यह जेंडर संवाद कार्यक्रम शुरू किया था और इसका जो मुख्य उद्देश्य था लैंगिक जागरूकता को पैदा करना। और इसकी तारीख क्या है? इसकी तारीख है 16 अप्रैल 2021। अगला प्रश्न है, कोविड 19 से टीकाकरण द्वारा बचाव हेतु भारत के कई राज्यों में टीका उत्सव कब मनाया गया? पिछले साल 11 से 14 अप्रैल के दौरान पूरे भारत में लगभग कई राज्यों में टीका उत्सव मनाया गया था, इसलिए यह प्रश्न भी पूछा जा सकता है, काफी महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2021 में भारत का स्थान है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान है 142वां और इसमें पहला स्थान किसका है? नॉर्वे का है। अब आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक जारी करने वाला कौन सी संस्था है। अगला प्रश्न है, विस्फोटकों की पहचान करने वाला विश्व का पहला माइक्रोसेंसर आधारित एक्सप्लोसिव ट्रेस डिटेक्टर जो कि मेड इन इंडिया उत्पाद है, उसका नाम क्या है? नैनो स्निफर है और इसकी बनाने की जो जो तकनीकी है, इसमें सहयोग किया था आईआईटी मुंबई और आईआईटी दिल्ली ने। अगला प्रश्न है 13 अप्रैल 2021 को नियुक्त भारत के वर्तमान चुनाव आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में भारत के चुनाव आयुक्त हैं सुशील चंद्रा और यह भारत के 24वें चुनाव आयुक्त हैं। आपको मैं बताऊं कि तीन चुनाव आयुक्त होते हैं जिसमें से एक मुख्य होते हैं और इनके अलावा सुशील चंद्रा के अलावा दो लोग और हैं, एक का नाम है अनूप चंद्र पांडे और दूसरे हैं राजीव कुमार। तो इस प्रकार से अगर आपसे पूछा जाता है कि मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा हैं और उसके अलावा अन्य दो अनूप चंद्र पांडे और राजीव कुमार। अगला प्रश्न है, भारत के सबसे बड़े और सबसे पुराने आर्थिक think tank National Council of Applied Economic Research की महानिदेशक कौन है? इनका नाम है पूनम गुप्ता। अगले प्रश्न पर आते हैं, अनामय योजना संबंधित है। यह योजना जनजातीय समुदायों के स्वास्थ्य से संबंधित है और इस योजना को शुरू किया गया था वर्ष 2021 में 7 अप्रैल को। और अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021 कब प्रदान किए गए हैं? राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 21 हर वर्ष राष्ट्रीय पंचायत दिवस यानी कि 24 अप्रैल को प्रदान किए जाते हैं और 2021 का कब प्रदान किया गया होगा? स्वाभाविक सी बात है 24 अप्रैल को प्रदान किया गया होगा। अगला प्रश्न है, अप्रैल 2021 में डिप्लोमेटिक मिशन ग्लोबल पीस द्वारा प्रतिष्ठित नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? और इनका नाम है रुमाना सहगल। अगला प्रश्न है, विजडन अल मैनाक दशक 2010, दशक 2000 से यहां मतलब है कि 2010-2019, दशक 2000 का मतलब क्या हुआ कि 2010 के बाद अगले जो 10 साल हैं तो वह 2010 से शुरू होकर 2019 तक होते हैं। के लिए सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर किसे चुना गया है? तो 2010 के दशक के लिए सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर चुना गया था विराट कोहली को। चुनने वाली संस्था कौन सी है? विजडन अल मैनाक। अब मैं आपको बताऊं कि विजडन अल मैनाक ने इसके पहले दो भारतीयों को और चुना था जिन्हें दशक का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी बताया था। 80 के दशक की बात करें जिस दशक में भारत ने अपना पहला विश्व कप जीता था, तो उस दशक में कपिल देव को भी दशक का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी इन्होंने कहा था। इसके बाद नब्बे के दशक में, नब्बे के दशक में किसको कहा होगा, अंदाजा लगाइए। बिल्कुल सचिन तेंदुलकर को कहा था। और ये विराट कोहली इस हिसाब से तीसरे भारतीय खिलाड़ी हैं। अगला प्रश्न है, अप्रैल 2021 को मानसिक स्वास्थ्य और सामान्य स्वास्थ्य प्रणाली से संबंधित किस ऐप को लॉन्च किया गया है? अब यहां पे देखिए कि मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित, मतलब कि जो भारत की मानसिक स्वास्थ्य से संबंधित समस्याएं हैं लोगों में, उससे उनके कुछ प्रश्नों का निवारण करने के लिए और उन्हें जागरूक करने के लिए लॉन्च किया गया है मानस ऐप को। अगला प्रश्न है, 14 अप्रैल 2021 को केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने देश में अच्छी गुणवत्ता के फल फूल, सब्जी और सजावटी पौधों के उत्पादन के लिए किस पोर्टल को लॉन्च किया है? और इसका सही उत्तर है राष्ट्रीय नर्सरी पोर्टल। अगला प्रश्न है, अप्रैल 2021 को तत्कालीन केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने देश में रोग निगरानी को मजबूत करने, बेहतर देखभाल प्रदान करने और गोपनीय स्वास्थ्य डेटा को बनाए रखने के लिए किस प्लेटफॉर्म का शुभारंभ किया है? और इसका सही उत्तर है एकीकृत स्वास्थ्य सूचना प्लेटफॉर्म। ठीक है, अगला प्रश्न, इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट EIU द्वारा फेसबुक की साझेदारी में जारी किए गए इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 में भारत का स्थान कौन सा है? और इसका सही उत्तर है उनचासवां स्थान। अगला प्रश्न, भारत के प्रथम सौर अंतरिक्ष मिशन से प्राप्त होने वाले आंकड़ों को एक वेब इंटरफेस पर एकत्रित करने हेतु एक कम्युनिटी सर्विस सेंटर की स्थापना की गई है। और यह कम्युनिटी सेंटर सेंटर जो है यह कहां पर है? आदित्य एल वन सपोर्ट सेल है और यह उत्तराखंड के हल्द्वानी में स्थित है। अब आदित्य एल वन जो है वह क्या है? यह पहला, भारत का पहला सौर अंतरिक्ष मिशन है जो कि वर्ष 2022 में ही लॉन्च किया जाएगा। अगला प्रश्न है, राम कथा पर लिखे गए अपने उपन्यासों के चलते आधुनिक तुलसीदास नाम से प्रसिद्ध दिवंगत हिंदी साहित्यकार हैं और इनका नाम है नरेंद्र कोहली। अभी हाल ही में इनका देहावसान हुआ था।
अगला प्रश्न है, सुखोई युद्धक लड़ाकू विमान, कौन सा लड़ाकू विमान है? सुखोई युद्धक लड़ाकू विमान चलाने वाली देश की पहली महिला फाइटर पायलट बनी है और इनका सही उत्तर है अंजलि जो है, जो कि मुजफ्फरपुर की Bihar की हैं, यह सुखोई युद्धक लड़ाकू विमान उड़ाने वाली पहली महिला फाइटर हैं। इसी प्रश्न के साथ ही आज का हमारा सेशन समाप्त होता है। उम्मीद है यह आपकी परीक्षा में बहुत काम आने वाला है। मिलते हैं जल्द ही अगले वीडियो में और सारे करंट अफेयर क्वेश्चंस के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। धन्यवाद।